Hi guys, welcome back to my channel Richesh Mehra vlogs और मैं हूँ रिचा। अभी टाइम हो रहा है दो बजे का दोपहर के और मैंने खाना बना लिया है और आज मैंने खाने पे बनाया है मीठी मटर की सब्ज़ी, दाल चावल। अभी थोड़े दिन पहले मैं गई हुई थी मार्केट, तो मार्केट से मैंने कुछ कुछ चीज़ें ली थी जो कि मैंने यूज़ भी कर लिया और जो जो नहीं रखी हुई है वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो गाइज़ मैंने लिया हुआ था ये दो पिलो इस प्रिंट का और ये दो पिलो इस प्रिंट का, जो कि मुझे बहुत ही अच्छे रेट में मिल गया था। और मैंने लिए थे ये कुछ बॉटल्स जो कि ग्रीन कलर के हैं, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे। और सबसे मेन चीज़ जो मैंने ली है वो है ये छोटे छोटे से gamle, ये दो छोटे हैं और ये पांच इतने बड़े हैं। इन गमलों में मिट्टी डाल के मैं भी कुछ कुछ बीजें लगाने वाली हूँ, जो कि मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। और मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहती हूँ। मेरे पास मंदिर में दो शिवलिंग हो गए थे, तो हल्दी का जो पेड़ है उसे छील के मैंने एक शिवलिंग यहाँ पर रख दिया है ताकि मुझे जल डालने में आसानी हो। मैं दो प्लांट्स भी लेके आई थी, जो ये है कड़ी पत्ता का प्लांट जो कि मुझे गमले पे लगाना है, और लेके आई थी मैं ये समी पत्ते का प्लांट जो कि आप देख सकते हो, जिसे मैंने पहले ही गमले पे लगा दिया है क्योंकि गमला खाली रखा हुआ था। गमले में डालने के लिए मिट्टी नीचे रखी हुई है, तो मैं जाती हूँ और जल्दी से मिट्टी लेके आती हूँ। मैं मिट्टी लेके आ रही थी और पॉलीथीन ही फट गया, तो मैं सोच रही हूँ कि मैं गमले सीढ़ी में रख के ही भर लेती हूँ।
मिट्टी बहुत ही ज़्यादा सूखी थी तो मैंने उस पर पानी डाल डाल के गमलों पे बहुत ही अच्छे तरीके से भर दिया है। जैसा कि आप देख सकते हो कि गमले पे मैं जो पौधा लगाने वाली हूँ वो करी पत्ते का पेड़ है और जो छोटा सा पौधा आपको दिख रहा है ना, वो तुलसी जी का पौधा है जो कि हमारे छत पे अपने से ही लग गया था। तो मैंने सोचा कि मैं तुलसी जी का पौधा भी छोटे से गमले पे डाल देती हूँ। और जो गमले आपको दिख रहे हैं उसमें लगाने वाली मैं कुछ सब्जियां, क्योंकि मैं अपनी मम्मी के शॉप से टमाटर, मिर्ची, धनिया, भिंडी ऐसे कुछ बीजे लेके आई हूँ जो कि आसानी से लग जाए। एक्चुअली मैंने कभी भी घर पे कोई भी सब्जियां या फूल के पौधे कभी नहीं लगाए हैं, हमेशा मेरी मम्मी ही लगाया करती है। बट मैं ये फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। मुझे ये भी डाउट हो रहा है कि पता नहीं मैंने अच्छे से बीज लगाया है कि नहीं लगाया है, ये तो थोड़े दिनों में ही पता चल जाएगा। अगर पेड़ लग जाएगा तो डेफिनेटली मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी।
फिर मैं बहुत सारे gamle लाकर बहुत सारी सब्जियां छत पे लगाया करूँगी। जब मैं ये पौधे लगा रही थी तभी मेरे हस्बैंड आ चुके थे, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी से गमलों पर मिट्टी भरा और जो दो पौधे थे करी पत्ता और तुलसी जी के, तो सिर्फ मैंने वो दो ही पौधे गमले पे लगाए। फिर मैंने सारे गमलों को साइड करके रख दिया और जब हमने खाना खा लिया उसके बाद मैंने गमलों पे बीज लगाए। मिट्टी में बीज डालते हुए मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई क्योंकि मुझे जल्दी जल्दी से बीज डालने थे, क्योंकि शाम भी हो रही थी। बीज डालने के बाद मैं सारे गमलों को ऊपर छत पे रख के आ गई हूँ। तो मैं कल के vlog में आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी कि मैंने gamle कहाँ पर रखे हुए हैं। एंड गाइस, मैं आजकल जितने भी व्लॉग्स डाल रही हूँ उसमें बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। आप लोग मेरे चैनल को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सपोर्ट करिए ताकि मैं बहुत अच्छे अच्छे से vlog आप लोगों के लिए बना सकूं। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल के vlog में। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment, share and subscribe to my YouTube channel which is Richesh Mehra vlogs. And जैसे कि आप देख सकते हो कि मेरे हाथ में लगी हुई है मिट्टी, तो मेरी तरफ से आज मेरा vlog को एंड कर रहे हैं मेरे हस्बैंड जी, जो कि आप लास्ट में देख सकते हो। तो बाय गाइस।